स्वागत है आपका Y P Education Trick चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, क्लास 12 एग्रीकल्चर का आपका सिलेबस चल रहा था और क्लास 12 एग्रीकल्चर में आपकी चल रही थी AGRONOMY. AGRONOMY सब्जेक्ट क्या है बेटा? AGRONOMY. क्लास की बात करें तो क्लास 12 एग्रीकल्चर है आपका। चैनल आप देख रहे हैं Y P Education Trick चैनल। हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight six five zero four one five nine five seven, eight six five zero four one five nine five seven. आप इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं। देखिए, अब हम इस वीडियो में बात करेंगे gulab ki kheti की, gulab ki kheti का वर्णन। तो जो gulab ki kheti का वर्णन है बेटा, इस टॉपिक को आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और ये जो gulab ki kheti है ये दो हज़ार इक्कीस, सॉरी दो हज़ार बाईस आपकी शुरू हो गई, दो हज़ार बाईस के एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। 99% मैं इस क्वेश्चन की गारंटी लेता हूँ बेटा कि ये gulab ki kheti आपके एग्जाम में छपेगी। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखना, तभी आपके समझ में आएगा gulab ki kheti. तो आप हमारे चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लें, बराबर में बेल आइकन की घंटी है उसको भी प्रेस कर लें। इससे क्या होगा कि जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। तो करते हैं वीडियो की शुरुआत। चलिए समझिए। देखो, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जो गुलाब है, गुलाब का वनस्पतिक नाम क्या है। वनस्पति नाम का मतलब है बॉटनिकल नेम इसका क्या है। तो बॉटनिकल नेम है रोजा इंडिका। क्या है बॉटनिकल नेम? रोजा इंडिका। अगर हम इसके कुल की बात करें, कुल का मतलब आपको पता है इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सिर्फ फैमिली। अगर हम फैमिली की बात करें किस फैमिली से है, तो रोजिएसी फैमिली से है। तो ये दो बात तो आपको याद करनी ही पड़ेंगी। नंबर वन, आपको वनस्पति नाम याद होना चाहिए, रोजा इंडिका। क्या है? रोजा इंडिका। और रोजा इंडिका सी देखिए, रो, रा से रोजा और रा से रोजेसी, तो रोजेसी भी आपको ध्यान रखनी है। ये बेटा दो बातें आपको रटी होनी चाहिए। क्या रटी होनी चाहिए? आपको ये पता होना चाहिए गुलाब का वनस्पति नाम क्या है, तो रोजा इंडिका, और कुल क्या है, तो रोजेसी। इसके बाद उत्पत्ति स्थान, तो उत्पत्ति स्थान की अगर आप भूल भी जाओ तो भी चलेगा, उत्पत्ति स्थान से ज़्यादा कोई भी आपको नुकसान नहीं होगा। फिलहाल बता देते हैं हिमालयन क्षेत्र कॉमा पश्चिमी एशिया। अब समझो आप गुलाब के बारे में थोड़ा सा हम डिटेल से चर्चा करेंगे। देखो, गुलाब को सुंदरता, सुगंध, मित्रता तथा प्रेम का प्रतीक माना जाता है। देखो, गुलाब का जो फूल होता है सुंदरता, कॉमा सुगंध यानी सुंदर भी होता है और उससे सुगंध भी मिलती है। मित्रता तथा प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इसी कारण गुलाब को पुष्प राज की संख्या संज्ञा दी गई है। किसकी? जो गुलाब है, इस गुलाब को किसकी संज्ञा दी गई है बेटा, ये आपको ध्यान रखना है, पुष्प राज की संज्ञा दी गई है। तो ये भी आपको बात ध्यान रखनी है। आगे समझते हैं। देखो, भारत में gulab ki kheti कटे फूलों कॉमा सुगंधित तेल कॉमा गुलाब जल कॉमा इत्र कॉमा माला हेतु खुले फूल आदि के लिए की जाती है। तो gulab ki kheti का वर्णन हम एक व्यवसाय के रूप में करते हैं, जिससे आप देखो उसके फूलों को काट के आप मार्केट में बेच सकते हो। सुगंधित तेल और गुलाब जल, इत्र, इत्र का मतलब क्या होता है? सेंट, और माला हेतु, माला हेतु जैसे आप माला को फूलों की माला बना सकते हो, ठीक है, उस बेस पर खुले फूल आदि के लिए की जाती है। तो इसके बारे में थोड़ा सा और आप जानिए। तो यहाँ तक आपने समझ लिया, इतना आपने पोर्शन पढ़ लिया। गुलाब को सुंदर, देखिए फिर से रिवाइज करा देता हूँ। गुलाब को सुंदरता, सुगंध, मित्रता तथा प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इसी कारण गुलाब को पुष्प राज्य की संज्ञा दी गई है। भारत में gulab ki kheti कटे फूलों, सुगंधित तेल, गुलाब जल, इत्र, माला हेतु खुले फूल आदि के लिए की जाती है। आगे समझो, इनके पौधों का उपयोग आर्च, परगोला को बनाने, कॉमा गुलाब की क्यारियाँ, एंजिंग आदि में किया जाता है। गुलाब का प्रयोग खिड़की या झरोखा उद्यान में भी अत्यधिक किया जाता है। कुछ शहरों में तो यह प्रदर्शन हेतु गुलाब के उद्यान भी स्थापित किए जाते हैं। उद्यान का मतलब एक प्रकार से कह सकते हो गार्डन, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे समझते हैं। अब हम थोड़े से इसके संक्षिप्त इतिहास की बात करेंगे। तो थोड़ा सा संक्षिप्त इतिहास के बारे में आप समझिए गुलाब की। देखो हेडिंग हमारी क्या है, संक्षिप्त इतिहास। आपको बताना चाहेंगे, आप देख रहे हैं Y P.Education Trick चैनल। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी से वीडियो के को लाइक कर दीजिए और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। तो समझिए बेटा, देखो गुलाब की उत्पत्ति उत्तरी गोलार्ध से हुई है। कहाँ से हुई है? उत्तरी गोलार्ध से हुई है। भारत में प्राचीन काल से ही गुलाब उगाया जाता है, यानी पुराने समय से ही भारत के अंदर gulab ki kheti की जाती है, गुलाब उगाया जाता है। प्राचीन संस्कृत साहित्य तरुणी पुष्प, क्या है? तरुणी पुष्प में ही गुल-, गुलाब का उल्लेख मिलता है। मुगल काल में गुलाब को अत्यंत लोकप्रियता हासिल हुई ही, ठीक है। कब हुई थी? अगर ज़्यादातर गुलाब की लोकप्रियता की बात करें तो उसे जो लोकप्रियता मिली है वो मिली है मुगल काल में, ठीक है।
बेगम नूरजहां गुलाब के फूलों की शौकीन थी। कौन थी? देखो मुगल काल की बात हो रही है, बेगम नूरजहां। नूरजहां किसकी शौकीन थी? तो गुलाब के फूलों की शौकीन थी। इसलिए वो जो गुलाब है वो अत्यंत क्या है, अधिक लोकप्रिय हो गया। कौन से राज्य में या कौन से काल में? तो वो है मुगल काल। आगे समझो, गुलाब के तेल की खोज का श्रेय नूरजहां को जाता है। गुलाब के तेल की खोज का श्रेय, देखो तेल की खोज का श्रेय किसको जाता है? नूरजहां को दिया जाता है। आगे समझिए आप, अगली दो लाइनें समझिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का गुलाब के प्रति प्रेम सर्वविदित है। ठीक है, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात चल रही है। इनका गुलाब के प्रति प्रेम जो था वो सबसे ज़्यादा था, ऐसे करके आप समझ लो। गुलाब इंग्लैंड तथा संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय पुष्प है। तो किस किस का राष्ट्रीय पुष्प है? देखो इंग्लैंड का भी राष्ट्रीय पुष्प है और संयुक्त राज्य अमेरिका का भी क्या है, राष्ट्रीय पुष्प है। ठीक, अब हम थोड़ा सा और जानेंगे गुलाब के बारे में। अब हम समझेंगे सबसे पहले गुलाब के प्रकार। अब हम समझेंगे बेटा क्या आगे, गुलाब के प्रकार। देखो इस टॉपिक को मिस मत करना, ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में छपेगा। जो स्टूडेंट 2022 के एग्जाम में बैठेंगे वो 2022 में gulab ki kheti को अच्छे से पढ़ के जाना। ठीक, ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में देखने को मिलेगा। बकाया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बाद में आपको बताऊंगा। चलिए तो इस टॉपिक पे चर्चा करते हैं गुलाब के प्रकार पर। देखिए विश्व की बात कर रहे हैं, यानी ऑल वर्ल्ड की बात कर रहे हैं हम। पूरे विश्व में गुलाब की बीस हज़ार से अधिक किस्में उपलब्ध हैं। ठीक है, इसकी वैरायटी जो है वो बीस हज़ार से अधिक है, पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। इन किस्मों को पांच वर्गों में बांटा गया है। कितने वर्गों में बांटा गया है? पांच वर्गों में बांटा गया है। कौन कौन से वो पांच वर्ग हैं उनके बारे में भी समझो आप। देखो पहला है हाइब्रिड टी, दूसरा वर्ग है फ्लोरीबंडा, तीसरा वर्ग है पॉलीएंथा, चौथा वर्ग है लता, पांचवा वर्ग है मिनिएचर। ये पांच टोटल वर्ग हैं किसके? गुलाब के। अब इनके अंतर्गत जो किस्में आती हैं वो हम समझेंगे, लेकिन मैं सरल से सरल किस्में बताऊंगा, हैं तो बहुत सारी। ठीक है, आपको बताया देखिए बीस हज़ार हैं, लेकिन क्या बीस हज़ार आपको याद हो जाएंगी? नहीं होंगी। तो मैं बहुत सिंपल सिंपल वाली जो नाम आपके सुने हुए हैं वो नाम बताऊंगा। ठीक है, तो जैसे देखिए यहाँ पे समझो, गुलाब को पांच वर्गों में डिवाइड किया गया था, तो पांच वर्ग आपके कौन से थे? ये पांचों वर्ग हैं। जैसे हाइब्रिड टी है पहला, हाइब्रिड टी। तो हाइब्रिड टी के अंतर्गत कौन सी किस्में आती हैं वो समझो, जैसे बसंत या Dutch gold comma superstar comma first prize comma Sonia comma Bajajo आदि। ये देखिए सारे नाम कहीं ना कहीं सिंपल नाम है और आपको ये नाम याद होंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे सिंपल वाले वाले लिए हैं नाम, ताकि आपको याद भी करने में कोई भी समस्या ना हो। तो हाइब्रिड टी की बात आएगी तो आप इसमें लिख सकते हो Basant, Dutch gold, superstar, first prize, Sonia, Bajajo आदि। ये हो गई। अब अब बात आती है सेकंड नंबर पे है फ्लोरिडा, फ्लोरीबंडा, सॉरी फ्लोरीबंडा। तो देखो फ्लोरीबंडा के अंतर्गत आने वाली जो किस्में हैं वो क्या है, पहली क्या है जंतर मंतर कॉमा सोलह comma all gold comma angel fence comma dance comma Mathura आदि। ये जो किस्में हैं ये आती हैं फ्लोरीबंडा के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? फ्लोरीबंडा के अंतर्गत। ये आपको ध्यान रखना है। इसमें आती तो और भी बहुत हैं, लेकिन मैंने बहुत कम लिए हैं। ये कम इसलिए लिए हैं ताकि आपको ये आसानी से याद हो जाए और बिल्कुल सिंपल नेम मैंने उठाए हैं। नेक्स्ट है इसमें वो है पॉलीएंथा। तो पॉलीएंथा के बारे में समझो। पॉलीएंथा के अंतर्गत जो किस्में आती हैं वो हैं Anjabi comma Rashmi comma Swati comma Nartaki comma Prati comma Tripti आदि। ये जो हैं ये पॉलीएंथा के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट है लता। तो लता के अंतर्गत देखो आर्च, परगोला आदि, आकाशदीप कॉमा कंपैशन कॉमा लामार्क, ये जो किस्में हैं ये आती हैं लता के अंतर्गत। नेक्स्ट है मिनीएचर। तो मिनीएचर में क्या आता है देखिए, Chandrama, pixie, Cinderella, Delhi Scott scarlet comma lollipop, ये जो किस्में हैं ये मिनीएचर की हैं। तो देखिए आपने क्या समझा अभी, आपने ये समझा गुलाब के प्रकार। तो गुलाब के किस्मों को कितने भागों में डिवाइड किया, पांच भागों में, वो आपने पढ़ लिया। ठीक, अब हम समझेंगे गुलाब की नवीनतम किस्में। जो गुलाब की नवीनतम किस्में हैं यानी नई किस्में हैं उनके बारे में आप समझिए। ठीक है, तो देखो नवीनतम जो किस्में हैं वो है Pusa Gaurav, Pusa Bahadur, Pusa Priya comma Pusa Baramasi comma Pusa Garma comma doctor Bharatram comma Pusa Abhishek comma Pusa Manhar comma Pusa Mansej, comma Pusa Mohit, comma Pusa Muskan, comma Pusa Shatabdi, comma Pusa Aror, comma Pusa Komal. ठीक, ये जो जितनी मैंने आपको बताई है ये गुलाब की नवीनतम किस्में हैं। ठीक है, आप बेटा वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, एक, एक ही बार आपको वीडियो को लाइक करना है। पूर्ण ईमानदारी से आपको AGRONOMY कराई गई है। अब ये AGRONOMY की ऐसे समझो एक वीडियो आपको और मिलेगी रात दस बजे, वो वीडियो आपको रात दस बजे मिल जाएगी आज ही। फिर आज के बाद आपकी AGRONOMY है वो समाप्त हो जाएगी। इसके बाद बेटा एनिमल हस्बेंड्री आपकी शुरू होगी। क्या होगा? एनिमल हस्बेंड्री शुरू हो जाएगी आपकी। ठीक है, तो बेटा वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप वीडियो को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि हर बच्चा इस क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर ले और उसकी समझ में अच्छे से टॉपिक आ जाए। तो चलिए समझिए gulab ki kheti. ठीक है, यहाँ से आपका क्वेश्चन जो है वो शुरू होता है। पहले इसकी जो मैंने दी वो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। तो gulab ki kheti के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले देखिए आपको करना होगा स्थान का चयन। ठीक है, किस प्रकार से स्थान का चयन करेंगे उसके बारे में समझो आप। देखो, गुलाब उगाने के लिए स्थान का चयन करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना है। जब आप गुलाब की खेती करना चाहते हो अपने खेत में तो आपको बहुत सारी बातों का ध्यान रखना है। उनमें से कौन-कौन सी बातें मेन हैं वो मैंने बातें आपको बताऊंगा। जैसे देखो बेटा, फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे लिखा है कि ऐसे स्थान का चयन करें जहाँ ना हो गुलाब को पर्याप्त मात्रा में धूप चाहिए। यानी ऐसे स्थान का चयन करें जहाँ, जहाँ ना हो गुलाब को पर्याप्त मात्रा में धूप मिले। इस पॉइंट का मतलब ये है आपको ऐसे स्थान का चयन करना है जहाँ पर भी गुलाब की खेती के लिए पर्याप्त मात्रा में क्या मिले, धूप मिलती रहे। ठीक, दूसरा पॉइंट, गुलाब को ऐसे स्थान पर लगाएं जहां उचित जल निकास की व्यवस्था हो। हाँ बिल्कुल, आपको ऐसे खेत का चुनाव करना है कि जहां पे, जहां पे भी आप गुलाब की खेती करना चाह रहे हैं और जो मिट्टी है वहां पे अगर मान लो बरसात आ जाए, क्या आ जाए, बरसात आ जाए, तो बरसात आने पर उस खेत के अंदर जो पानी है उसे निकालने की उचित व्यवस्था होना चाहिए। ऐसा नहीं है बरसात आ गई और gulab ki kheti आपके खे-, आपके खेत में लगी हुई है, गुलाब की खेती की क्रॉप लगी हुई है, गुलाब की क्रॉप लगी हुई है और पता लगा बारिश आ गई और बारिश आने के बाद सारा पानी खेत में भर गया, वो निकल ही नहीं रहा, तो आपकी जो फसल है वो बर्बाद हो जाएगी। तो ऐसे स्थान का आपको चुनाव नहीं करना है, बल्कि ऐसे स्थान का चुनाव करना है जहां पर उचित जल निकास की व्यवस्था हो, जिससे कि आसानी से जल को निकाला जा सके। थर्ड पॉइंट, देखो, गुलाब के पौधों की तेज हवा से रक्षा के लिए बाड़ लगाएँ। देखो, कभी-कभी क्या होता है, आप देखते हो कि जो बरसात है वो तेज आंधी या तेज हवाओं के साथ आना शुरू हो जाती है। अगर मान लो आपके खेत में गुलाब की फसल लगी हुई है, गुलाब की खेती कर रहे हो आप, आपके खेत में ये फसल लगी हुई है, ये देखिए पौधे लगे हुए हैं और तेज़ हवाओं के साथ बारिश आ गई, तो बारिश में जाहिर सी बात है पौधे की जो जड़ें होंगी वो तो नम होंगी, और जब तेज़ हवा चलेंगी तो पौधे के पौधा बिल्कुल उखड़ भी सकता है, पौधे के फूल वगैरह सब टूट फूट जाएँगे। तो इन सबको रोकने के लिए आपको क्या करना है, आपको देखिए तेज़ हवा से रक्षा के लिए क्या करना है बेटा, बाड़ लगाना है। ठीक है, किसी प्रकार से आपको आड़ करना है। इसके कहने का मतलब ये है खेत के चारों ओर को ढक के रखना है। ढक के मतलब ये नहीं है ऊपर से ढक के रखना है, बल्कि साइडों से ढक के रखना है, बाड़ लगानी है, ये कह रहा है ये। नेक्स्ट पॉइंट देखो बेटा, चौथा पॉइंट आप समझिए। अगला पॉइंट है गुलाब को ऐसे स्थानों पर लगाएँ, गुलाब को ऐसे स्थानों पर लगाएँ जहाँ उसकी जड़ों से अन्य झाड़ी या पेड़ों की जड़ें प्रतिस्पर्धा ना करें। देखो इस पॉइंट का मतलब समझो आप, गुलाब को ऐसे स्थान पर लगाएँ जहाँ उसकी जड़ों से अन्य झाड़ी, जैसे गुलाब की जड़ें हैं, गुलाब की जड़ें अन्य झाड़ी या पेड़ों की जड़ें प्रतिस्पर्धा ना करें। ठीक, ये तो हो गया स्थान का चयन, कैसे स्थान का चयन करना चाहिए। अब हम बेटा बात करेंगे मृदा की। मृदा का मतलब सॉइल की, मिट्टी की। ठीक है, तो समझो, देखो gulab ki kheti के लिए, gulab ki kheti के लिए उचित जल निकास युक्त गहरी दोमट से चिकनी दोमट मृदा उपयुक्त रहती है। मृदा का जो पीएच है वो छः से सात पॉइंट पाँच के मध्य होना चाहिए। मृदा का पीएच कितना होना चाहिए? छः से सात पॉइंट पाँच के मध्य होना चाहिए। मिट्टी के निचली कठोर परत नहीं होनी चाहिए, यानी मिट्टी के नीचे कठोर परत है वो नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रकार की मिट्टी जो है वो अच्छी रहती है। तो गहरी दोमट मिट्टी से चिकनी दोमट मिट्टी उपयुक्त रहती है, ये आपको ध्यान रखना है। किसके लिए बेटा? गुलाब की खेती के लिए। नेक्स्ट, अगला पॉइंट हमारा आएगा, वो आएगा सिंचाई। तो थोड़ा सा सिंचाई के बारे में आप समझो। यहाँ पे हेडिंग क्या है? सिंचाई। चलिए, तो देखिए गुलाब के पौधों से अधिक उपज लेने के लिए नियमित सिंचाई आवश्यक होती है। यानी देखो गुलाब के पौधे से आप अधिक उपज लेना चाह रहे हैं तो नियमित सिंचाई देखो आवश्यक होगी, नियमित रूप से आपको सिंचाई करनी होगी। जैसे ग्रीष्म ऋतु में बात करें तो सप्ताह में दो बार, सप्ताह में कितने बार? दो से तीन बार आप कर सकते हो सिंचाई। कौन सी ऋतु में? गर्म ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में। तथा शरद ऋतु में प्रति माह सिंचाई करनी चाहिए, एक माह में एक बार।
सामान्यतः वर्षा ऋतु में सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। अगर वो जुलाई का मौसम है, बरसात का मौसम है, तो कोई भी सिंचाई की आवश्यकता नहीं है पड़ेगी आपको, ठीक है। अगर वही शरद ऋतु, जिस समय इस समय का मौसम है, ठीक है, जनवरी का मौसम है, तो इस मौसम में एक माह में एक सिंचाई। अब मान लो मई जून का मौसम है, गर्मी का मौसम है, तो वहाँ पे आपको करना होगा सप्ताह में दो से तीन बार सिंचाई, ठीक ठीक है। आगे समझो, देखो बेटा, परंतु अधिक समय तक वर्षा की अनुपस्थिति में सिंचाई करनी चाहिए। आपको पता आपको पता है कि वर्षा ऋतु का मौसम चल रहा है, लेकिन बहुत अधिक समय से बारिश नहीं हुई, तो उस कंडीशन में आपको सिंचाई कर देनी चाहिए। जब पौधा का कृंतन किया गया हो, उस समय पौधे को आराम देने के लिए सिंचाई क्या कर देनी चाहिए, बंद कर देनी चाहिए। देखो एक बात आपको बता दूं, आप सिर्फ और सिर्फ टॉपिक को समझते हुए चलना। इसकी जो पीडीएफ है, आप इसकी पीडीएफ की टेंशन मत लेना। मैं इसकी पीडीएफ जो आपका व्हाट्सअप ग्रुप बना हुआ है, उस व्हाट्सअप ग्रुप में देर रात तक मैं सेंड कर दूंगा। इस बात की आप बिल-, बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप सिर्फ और सिर्फ टॉपिक को समझें। तो जो अगली हेडिंग हमारी आएगी वो आएगी खरपतवार नियंत्रण। चलिए, खरपतवार नियंत्रण, खरपतवार का तो मतलब आप समझते हो, और खरपतवार को किस प्रकार से नियंत्रण रखना है, किस प्रकार से कंट्रोल करना है gulab ki kheti के लिए, उसके बारे में समझो। देखो, गुलाब की क्यारियों से हल्की निराई गुड़ाई करके खरपतवार को नियंत्रण करना चाहिए। अब देखो, gulab ki kheti आप कर रहे हो, ठीक है, ये आपका मान लो खेत है। अब छोटी-छोटी इसमें क्यारियाँ बना दो आप इस प्रकार से। जब छोटी-छोटी यहाँ से क्यारियाँ आप बना दोगे तो इन क्यारियों में जो हल्की निराई गुड़ाई आप खुरपे से कर दिया करना। जब आप हल्की खुरपे से निराई गुड़ाई जब आप कर दोगे तो आराम से जो खरपतवार है उसे आराम से कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि छोटी जो छोटी जो खरपतवार है वो उगेंगे। जब आप इसकी खुरपे से क्या कर दोगे, निराई गुड़ाई कर दो, वो निराई, हाँ निराई गुड़ाई का मतलब है इसकी खुरपे से निराई कर दोगे तो खरपतवार को कंट्रोल किया जा सकता है, जिससे गुलाब के पौधे से जल एवं पोषण के लिए प्रतिस्पर्धा ना रहे, कंपटीशन ना रहे। प्रतिस्पर्धा का मतलब होता है बेटा कंपटीशन, ठीक है। प्रतियोगिता, इसका क्या मतलब होता है, प्रतियोगिता। किस किस में प्रतियोगिता? प्रतियोगिता बेटा किस किस में होगी? एक तो पौधे में होगी, जो पौधा है गुलाब का उसमें, और दूसरा किस में होगी, खरपतवार में होगी। किसमें? खरपतवार में, क्योंकि जो भी आप जल दोगे, पानी लगाओगे, जो पोषण पदार्थ दोगे तो वो पौधा भी लेगा और खरपतवार भी लेगा। तो इसलिए आप क्या करना है, आपको खरपतवार को कंट्रोल करने के लिए आप निराई गुड़ाई करते रहिए। जब आप निराई गुड़ाई करते रहोगे तो जो गुलाब वाला जो पौधा है, इस पौधे को जल एवं पोषण यानी जल एवं भोजन के लिए क्या है, प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, अगला पॉइंट समझिए इसमें बेटा। देखो, जब आप भाई खुरपे से क्या करोगे, आप निराई गुड़ाई करते रहोगे तो भाई ऐसा करने से क्या है, भूमि में क्या रहता है, वायु संचार भी अच्छा रहेगा, वायु संचार भी बढ़ता रहेगा। चलिए अगली जो हेडिंग है वो समझिए आप, कीट नियंत्रण। ठीक है, अभी तो हमने समझा था खरपतवार नियंत्रण, अब हम समझेंगे कीट नियंत्रण। तो पहला कीट देखिए, सल्क कीट। तो थोड़ा सा सल्क कीट के बारे में भी जानकारी ले लीजिए। यह लाल भूरे रंग के कीट भारी मात्रा में पौधों के तने पर चिपके रहते हैं तथा रस चूसकर हानि पहुंचाते हैं। देखो समझो, सल्क कीट क्या होता है, लाल भूरे रंग के कीट होते हैं जो भारी मात्रा में पौधे के तने पर यानी स्टेम पर चिपके रहते हैं। यह रस चूसकर क्या करते हैं, हानि पहुंचाते हैं। किसे हानि पहुंचाते हैं, पौधे को हानि पहुंचाते हैं। अधिक प्रकोप होने पर पौधा क्या पड़ जाएगा, कमजोर पड़ जाएगा और अन्यथा क्या होगा, बाद में सूख जाएगा। अब बात करते हैं इसकी रोकथाम, इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। तो समझो, देखो बेटा, कीट ग्रसित शाखाओं को काट कर जला दें। आपको लगे कि कौन-कौन सी शाखा में कीट लग गया है तो उनको काट कर आप जला सकते हैं। ठीक है, जला दें। दूसरा क्या है, पौधों पर डाइजीनॉन, पौधों पर डाइजीनॉन, ये देखिए डाइजीनॉन या मिथाइल डीमेटॉन, क्या है, मिथाइल डीमेटॉन का छिड़काव करें। अगर आप ऐसा करोगे तो भी सल्क कीट से निजात आप पा सकते हो। नेक्स्ट, अगला जो कीट है उसके बारे में समझो बेटा। अगला जो है वो है मोयला या एफिड, इसी को बोलते हैं मोयला और इसी को बोलते हैं एफिड। तो समझिए, ये छोटे कीट पत्तियों कौमा कलियों एवं पौधों के अन्य कोमल भागों से रस चूसते हैं। आपने समझा किससे, ये छोटे कीट किससे चूसते हैं, पत्तियों से, कलियों से और पौधों से। यानी पूरे पौधे की बात हो रही है और पौधे की कलियों की बात हो रही है और उसी के पौधे की पत्तियों की बात हो रही है के अन्य कोमल भागों से, जो जो भी कोमल भाग है उनसे रस चूसते हैं। फलस्वरूप पौधों का विकास रुक जाता है।
ठीक है, जब जाहिर सी बात है कोई कीट पत्तियों के माध्यम से, कलियों के माध्यम से, पौधों के अन्य कोमल भागों से अगर रस चूसेगा तो भाई उसके फलस्वरूप क्या होगा, जो पौधे का विकास है, ठीक है, कौन सा विकास, पौधे का शारीरिक विकास, अपना विकास, वो क्या होगा, रुक जाएगा तथा फूलों की गुणवत्ता पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। ठीक, अब देखिए नियंत्रण कैसे कंट्रोल करोगे इस कीट के लिए, तो उसका भी उपाय है नियंत्रण। इसके नियंत्रण हेतु 0.5% एंडोसल्फान, क्या है, 0.5% एंडोसल्फान या 0.3% डाईमेथोएट का छिड़काव करें, छिड़काव करें। नीम या पोंगेमिया, नीम या पोंगेमिया तेल का 20% का छिड़काव करें। तो ये तो हो गए आपके कीट नियंत्रण। अब जो अगली हेडिंग आएगी बेटा वो आएगी रोग नियंत्रण। यानी अब आपको ये बताना है कि भाई gulab ki kheti के लिए, गुलाब की जब आप खेती करोगे तो कौन-कौन से रोग लगेंगे। तो रोग तो बहुत सारे हैं इसमें और हैं 4-5, लेकिन मैं आपको जो मेन है वो आपको बता रहा हूँ। पहला है देखिए एंथ्रेक्नोज, एंथ्रेक्नोज, ठीक है। तो एंथ्रेक्नोज क्या होता है समझो। इस रोग के प्रकोप से जब ये रोग अटैक करे होगा, पौधे पे अटैक करेगा तो क्या होगा, देखो पत्तियों पर गहरे भूरे रंग के धब्बे बन जाएंगे। जो पौधे की पत्ती होगी, मान लो सपोज that पौधे की ये पत्ती है, ठीक है, इस पत्ती पे क्या होगा बेटा, वाइट कलर के, सफ़ेद कलर के ये छोटे छोटे क्या है चकते पड़ जाएंगे, इस पत्ती के ऊपर धब्बे पड़ जाएंगे, ठीक है। और रोगग्रस्त भाग मुरझाकर सूखने लगता है, यानी जो भी रोगग्रस्त भाग होगा वो मुरझाकर सूखने लगेगा। अब इसका कंट्रोल कैसे करोगे, इसे रोकोगे कैसे, तो नियंत्रण हेतु मैंकोजेब, देखो नियंत्रण के लिए क्या करोगे, मैंकोजेब कितना, 2 ग्राम प्रति लीटर पानी के घोल का छिड़काव करिए, तो फिर इससे निजात आप आराम से पा सकते हो। नेक्स्ट अगला है देखिए डाई बैक। तो इसके बारे में समझिए आप डाई बैक। देखो काट छाट के पश्चात प्रायः यह रोग टहनियों में लग जाता है। जब आप किसी भी पौधे को, ठीक, सपोज that ये ब्रांच है पौधे की, ये आपका पौधा है, ठीक है। अब मान लो जैसे मैं थोड़ा सा बड़ा साइज करता हूँ उसका यहाँ से, ठीक है, यहाँ से ये पत्तियाँ हैं, ठीक। जब आप यहाँ से इस पौधे को काट दोगे, यहाँ से काट दोगे या फिर यहाँ से काट दोगे, तो क्या होगा, काट छाट के पश्चात प्राय यह रोग जो है वो टहनियों में लग जाता है, ठीक है। जो पौधे की टहनी होती है उसमें लग जाता है। टहनियाँ ऊपर से नीचे की ओर सूखने लगती हैं, यानी ऊपर से कि, कि, किधर की ओर, नीचे की ओर सूखने लगती हैं तथा पूरा पौधा सूख कर मर सकता है। यह है डाईबैक रोग। तो बेटा देखिए, आप अब आप कमेंट करके बताइए कि gulab ki kheti ka varnan जो आपने इस वीडियो में समझा वो समझ में आया या नहीं आया, ठीक है। प्लीज़ रिस्पॉन्स ज़रूर देना नीचे कमेंट बॉक्स में कि इस वीडियो में जो भी मैंने आपको समझाया वो जानकारी आपको अच्छी लगी या नहीं लगी, ठीक। अब आप 10 बजे ज़रूर देखना मेरी वीडियो एक 10 बजे फल से रिलेटेड, बेटा फल से रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्ट टाइप के क्वेश्चन हैं, ये ऑब्जेक्ट वाली सीरीज है वो मैं आपकी आज 10 बजे कराऊंगा, ठीक है। तो आप 10 बजे आ जाना लाइव और आराम से देख लेना। इसके बाद आज के बाद AGRONOMY नहीं चलेगी, AGRONOMY हो गई आपकी समाप्त, ठीक। अब चलेगी बेटा कल 5 तारीख, और 5 तारीख से चलेगी एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है। बहुत बच्चों की डिमांड थी एनिमल हस्बेंड्री जल्दी से कंप्लीट कराइए, तो ऐसे समझो अब जब एनिमल हस्बेंड्री शुरुआत हो चुकी है तो एंड होने के बाद ही आपकी क्लास रुकेगी, ठीक है बेटा। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।